दोस्तों अगर आप भी हार्दिक पांडिया को खतरनाग खिलाडी मानते हैं तो इस वीडियो खुलाई कि सारूर की जगा। उसका पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है इंग्लेंड के खिलाफ उसेमी फाइनल में भारत की हार का सबसे बड़ा गुनेहगार कौन है रोहित शर्मा केल राहुल या फिर भारती गेंदबाजी अपनी राय नीचे कॉमेंट मे ज़रूर बताईए दोस्तों जब साल 2022 का वर्लकप शुरू हुआ तब सबको यही उम्मीद थे कि 15 साल के बाद टीम इंडिया इस पार शमतकार करेगी और आस्ट्रेलिया में जाकर रोहित की कप्तानी में भारत विश्व चैंपियन बन जाएगा इसके लिए बीसी सी आई ना जाने कितने पापड बेले विराट कोहली को कप्तानी से हटाया पूरी टीम बदली दिनेश कार्थिक को फिनिशर के तोर पर टीम इंडिया में शामिल किया गया बनेश्वर कुमार मुहमद शमी रविच अंदराश्विन जैसे सीनियर खिलाडियों को टीम में मौखा द इंग्लैंड के खिलाफ भारत को जो शर्मनाग हार मिली है वैसा वर्ल्ड कप में टीम इंडिया को कभी नहीं मिला था इस हार पर रोहित शर्मा की कप्तानी और उनकी फॉर्म पर जम कर सवाल खड़े किये गया उन्हें कट घरे में लिया गया और टीम इंडिया के बाहर हो से आहत कपतान रोहित अब जल्दी ही कपतानी से इस्तीफा दे सकते हैं। आपको बता दे इसके कई सारे कारड़ है। रोहित की अभं मर भी काफी हो चुकी है। जहां वो अभब पेदिस के पार हो चुके हैं। वहीं तीनों ही फॉर्मेट में कप्तान होने के कारण उनके उपर काफी वर्कलोड है जिसका असर उनकी बल्लेबाजी में साप्र देखा जा सकता है। ये कुछ बड़ी बज़े है रोहित शर्मा की कप्तानी पत से इस्तीफा देने की। वही न्यूजिलेंड दौरे के लिए हार्दिक पांडिया को कप्तान नियुक्त किया गया है। जीहां सही सुना आपने हार्दिक पांडिया ही अब अगले भारतिय कप्तान होंगे। वंडे में जहां शिकर रवन टीम इंडिया की कप्तानी करेंगे 2023 में कैप्टन हार्दिक पांडिया होंगे और वहीं पर दोनों ही फॉर्मेट में टीम इंडिया के उप कप्तान रिश्चप पंथ होंगे। बिसीजियाई की सोच यहां से अब साफ नजर आ रही है जहां रोहित शर्मा के उत्तराधिकारी के तौर पर अब हार्दिक पांडिया ही टीम इंडिया के कैप्टन होने वाले हैं। साल 2022 के आईपियल में हार्दिक ने पहली बार कप्तानी संभाली और अपनी टीम को चैंपियन बना दिया। क्या लगता है? रोहित शर्मा की जगे हार्दिक पांडिया को कप्तान बनाना सही फैसला होगा या नहीं? हमें अपनी राए नीचे कॉमेंट में जरूर बताइए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें।